आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों की स्पेशल रेसिपी। उसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे आधा कप घी, उसमें से दो चम्मच घी डाल के उसमें आधा कप बादाम डाल ली है। गैस की फ्लेम को लो रखा है और आधा कप काजू डाल ली है। अब हम इसमें आधा कप अखरोट भी डाल लेंगे और सभी चीज़ों को घी में अच्छे से भून लेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हो और जो पसंद ना हो उसे स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे हमारे ड्राई फ्रूट हैं वो भून गए हैं, उनको एक प्लेट में निकाल लिया है। अब कढ़ाई में घी थोड़ा कम है तो इसमें दो चम्मच घी और ऐड करके अब मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप गोंद। गोंद सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सर्दियों में गोंद खाना चाहिए क्योंकि गोंद की तासीर है वो गर्म होती है, तो ये सर्दियों में ज़रूर खाते हैं लोग। इससे जोड़ों में दर्द, कई चीज़ों में बहुत फ़ायदेमंद है, कई बीमारियाँ दूर होती हैं गोंद खाने से, तो गोंद सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। थोड़ा सा घी और कम रह गया था तो और डाल के गोंद को फ्राई कर लेंगे। हम यहाँ पे मैंने सारा गोंद है वो फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप नारियल। आप इसकी जगह डेसिकेट कोकोनट भी ले सकते हो, अगर नारियल है तो इसे घिस के भी ले सकते हो। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे क्योंकि नारियल है वो जल्दी से भून जाता है, नहीं तो जल जाएगा। हमने नारियल भी भून के निकाल लिया है। अब लेंगे एक मिक्सी के जार और उसमें डाल के इसको दरदरा पीस लेंगे। बारीक नहीं पीसना है, दरदरा पीसना है। और गोंद को भी पीस लेंगे। गोंद को भी हमें सारा गोंद मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको भी पीस लेंगे। तो यहाँ पे गोंद भी हमारा पीस के तैयार हो गया है। सेम कढ़ाई में हम एक कटोरी आटा डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक कटोरी आटा लिया है। इस कढ़ाई में से घी निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब जो घी बचा हुआ था वो घी डाल देंगे और इसमें एक कटोरी घी और ऐड कर देंगे। अब हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए आटे को अच्छे से भून लेंगे। आटा है जितना अच्छा हमारा भुनेगा, gond pak का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो हम कंटिन्यू चलाते हुए आटे को अच्छे से भून लेंगे। आटे में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सात से आठ मिनट में हमारा आटा है वो भून के रेडी हो जाएगा। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हो gond pak तो इसमें गेहूं के आटे की बजाय राजगिरी का आटा, कट्टू का, सिंघाड़े का आटा डाल के gond pak बना लीजिएगा। सात आठ मिनट के बाद हमारा आटा है वो अच्छे से भुन गया है। यहाँ पे जो हमने गोंद पीस के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आटे का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। जो हमने ड्राई फ्रूट भून के रखे थे वो भी डाल देंगे और जो हमने नारियल का बुरादा रखा था वो भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस काली मिर्च कूट के ली है। अगर आपके पास सफ़ेद मिर्च हो तो वो भी डाल लीजिएगा। आधी चम्मच इलायची पाउडर, एक चम्मच सौंठ का पाउडर। अगर ये चीज़ें किसी को पसंद ना हो तो वो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन ये सब चीज़ें सेहत के लिए बहुत अच्छी हैं। सर्दी खांसी जुकाम के लिए इसे बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब मैंने यहाँ पे एक कटोरी लिया है गुड़। गुड़ को भी बारीक बारीक कर लिया है और गैस को मैंने ऑफ कर दिया है। ये बात का ध्यान रखिए, गुड़ अब जब हम डालेंगे तो गैस की फ्लेम ऑफ होनी चाहिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं गुड़ को आटे में।
Gond Pak राजस्थान की फेमस डिश है। बीकानेर शहर में gond pak बनाया जाता है, लेकिन आजकल तो हर जगह आपको gond pak खाने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारा मिश्रण रेडी हो गया है। जो हमने घी ग्रीस करके थाली रखी थी उसमें मिश्रण डाल के अच्छे से सेट कर लेते हैं। अब इसे एक घंटे के लिए छोड़ देंगे सेट होने के लिए। इसके ऊपर और ड्राई फ्रूट लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने बहुत सारे ड्राई फ्रूट इसमें ऑलरेडी डाल रखे हैं। यहाँ पे एक घंटे के बाद हमारा ये मिश्रण है वो बिल्कुल तैयार है। जिस भी शेप में आप कट करना चाहें उस शेप में कट कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, राधे।